आ गए जीजू से मिलके? अगर मैं गलत नहीं सोच रहा हूं तो वहां जाने का कोई भी फायदा नहीं हुआ होगा। तुमसे कहा था मैंने पहले ही कि जीजू बदल चुके हैं Rimjhim.
हाँ अविनाश, आप ठीक कह रहे हैं, इंदर भैया बदल चुके हैं, लेकिन इस बदलाव का कारण भी तो हम ही लोग हैं ना। जो मान सम्मान उन्हें वहां मिल रहा है, क्या यहाँ नहीं मिल सकता था? लेकिन इस घर में उन्हें सिर्फ बेइज्जती, सिर्फ नफरत मिली है। लेकिन अविनाश, हमें अब भी उम्मीद नजर आती है।
Rimjhim, तुम देखी हुई बातों को इस तरह अनदेखा कैसे कर सकती हो? आज जीजू हम सभी से ज्यादा उस लड़की की बात मानते हैं। उनका बर्ताव हम सभी के प्रति बदल चुका है Rimjhim.
अविनाश, वो लड़की इंदर भैया के अकेलेपन और कमजोरी का फायदा उठा रही है, और इंदर भैया के इस हालत के जिम्मेदार भी हम ही लोग हैं।
तुम क्या कहना चाहती हो कि इस सब की वजह हम लोग हैं?
हम लोग नहीं अविनाश, जयंती दीदी। जयंती दीदी ने मौका दिया है उस लड़की को। जो सपोर्ट दीदी को देना चाहिए था वो लड़की दे रही है। इंदर भैया बहुत कमजोर हैं अभी। क्या कभी दीदी ने इंदर भैया से प्यार से बात की? हमेशा उन्हें नीचा दिखाया, उनकी बेइज्जती की। यहां तक कि अब भी जब वो घर पर आए थे सीधे मुंह बात नहीं की उनसे। ये ये तो कहना चाहिए था कि उन्हें उनकी जरूरत है।
मैं समझता हूं Rimjhim, मैं सब समझता हूं, पर तुम ही बताओ हम क्या कर सकते हैं? जयंती को बदल नहीं सकते और जीजू को समझाने के बारे में तो हम सोच ही नहीं सकते।
नहीं अविनाश, भैया को इस घर में लाना है, दीदी को तो बदलना पड़ेगा।
नहीं Rimjhim, जयंती नहीं बदलेगी। मैं बचपन से जानता हूं जयंती को, वो ऐसी ही है, जिद्दी, हाइपर। कुछ भी हो जाएगा लेकिन जयंती नहीं बदलेगी।
देखिए अविनाश, हम वादा तो नहीं करते, लेकिन कोशिश ज़रूर करेंगे कि दीदी खुद होकर भैया को इस घर में ले आए।
I also hope so.